Friends, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे Class 8 के हिंदी की worksheet नंबर 39। बच्चों, आज की worksheet में हम लोग हिंदी व्याकरण के भाग 10 को पढ़ेंगे और आज के भाग में हम लोग क्रिया पढ़ने वाले हैं। तो worksheet शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, हमारे चैनल लिस्ट में जब जाएंगे, मुख्य पृष्ठ के चैनल लिस्ट में जाएंगे तो एक Rahasya Chalisa चैनल है जिसमें आपके लिए रहस्यों से भरी काफ़ी कहानियाँ और जानकारियाँ दी गई हैं। आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet है, प्यारे बच्चों, आपको पता ही है कि जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए, मतलब ऐसा शब्द जिससे कि ये लगे कि कोई काम हो रहा है, उसे क्रिया कहते हैं। जैसे सोना, खाना, चलना, हंसना, बोलना, पढ़ना आदि। कर्म के साथ क्रिया को सकर्मक और कर्म के बिना क्रिया को अकर्मक कहते हैं। मतलब जिस वाक्य में क्रिया कर्म के साथ होगी तो उस वाक्य को हम लोग सकर्मक क्रिया कहेंगे, और जहां क्रिया बिना कर्म के होगी तो उसे हम लोग अकर्मक क्रिया कहेंगे। अब चलिए क्रिया को देखते हैं। जिस शब्द अथवा समूह शब्द के द्वारा किसी कार्य के होने अथवा किए जाने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। जैसे कि आपको ऐसा लगे कि यहाँ कहीं कोई काम हो रहा है तो इसे क्या कहेंगे, इसे क्रिया कहेंगे। जैसे सीता नाच रही है तो यहाँ क्रिया हो रहा है कि सीता नाच रही है। बच्चा दूध पी रहा है तो बच्चा दूध पी रहा है, और यहाँ क्रिया कर्म के साथ है तो यह सकर्मक क्रिया है, और यहाँ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि काम हो रहा है। सुरेश कॉलेज जा रहा है, यहाँ भी कर्म के साथ है तो यह भी सकर्मक क्रिया है और यहाँ जाने का काम हो रहा है। इनमें नाच रही है, पी रहा है, जा रहा है शब्दों से कार्य या व्यापार, कार्य व्यापार का बोध हो रहा है। इन सभी शब्दों से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध हो रहा है, अतः ये क्रियाएं हैं। और व्याकरण में क्रिया एक विकारी शब्द है। उसके बाद है प्रयोग के आधार पर क्रिया के भेद। तो प्रयोग के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो एक है सकर्मक क्रिया और एक है अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया में भी दो भेद होते हैं, एक एक कर्मक और द्विकर्मक, जिसमें एक काम हो रहा है और दो काम हो रहा है। तो अब हम इस क्रिया का अभ्यास करते हैं कि क्रिया में क्या-क्या हमने सीखा है। तो यहाँ है पहला प्रश्न है कि वाक्यों को उपयुक्त रूप लगाकर पूरा कीजिए। जैसे मैंने सरिता को गाना सिखाया, तो आप यहाँ लिख सकते हो सिखाया, मैंने सरिता को गाना सिखाया। उसके बाद है सुशीला विद्यालय में पढ़ती है, विद्यालय में पढ़ती है। नेक्स्ट है, रवि खाना खाकर जाएगा। आप यहाँ लिख सकते हो, रवि खाना खाकर जाएगा। समय पर काम हो रहा है, समय पर काम हो रहा है। उसके बाद बिजली चमक रही है। तो इन सभी वाक्यों से ऐसा लग रहा है कि कोई काम हो रहा है, बिजली चमक रही है, हो गया। अब है दूसरा, कर्म को क्रिया से मिलाइए। तो ये कर्म है, ये सारा क्या है, कर्म है, इस पर क्रिया का फल पड़ना है और ये क्रिया है, तो हमें कर्म को क्रिया से मिलाना है। जैसे फूल तोड़ना हो गया, पत्र लिखना, गेहूं काटना, कपड़े धोना, रोटी बनाना, दाल पकाना। तो इस तरह से सारे कर्म को आप मिला दिए। या फूल काटना, तो क्या काटा जा रहा है, फूल, सॉरी फूल तोड़ना, क्या तोड़ा जा रहा है, तो फूल तोड़ा जा रहा है। तो ये कर्म के साथ क्रिया हो गया। अब देखते हैं वाक्यों की क्रियाएं सकर्मक हैं या अकर्मक। लिखिए, मानसी को फल दो, तो यहाँ मानसी को फल दो, देना तो क्रिया है ही, लेकिन क्या दो, फल दो, तो यह कर्म के साथ है, तो यह हो जाएगा सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। उसके बाद भालू नाचता है, तो भालू नाचता है क्या होगा, यह अकर्मक क्रिया होगा, इसको हम लोग लिखेंगे अकर्मक क्रिया। उसके बाद नेहा दूध पी रही है, तो नेहा क्या पी रही है, दूध पी रही है, कर्म के साथ है, तो यह हुआ सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया हो गया। अब है इस worksheet में हमने क्रिया जाना, क्रिया के भेद को जाना और इससे संबंधित कुछ प्रश्नों का अभ्यास भी किया। तो इसी के साथ ये worksheet समाप्त होती है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.